लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और क्लिक करें बेल आइकॉन को ताकि आपको आने वाली वीडियोस मिलती रहें बिल्कुल free. Hit the red button for subscription and click the bell icon for upcoming videos. It's free.
Persuasion Jane Austen ने लिखा था और ये 1817 में उनकी डेथ के छः मंथ बाद पब्लिश हुआ था। सर वॉल्टर एलियट जो एलियट फैमिली के हेड हैं और केलिंच हॉल उनकी एक फैमिली स्टेट है, उसके बैरनेट यानी नवाब भी हैं। उनकी वाइफ की चौदह साल पहले डेथ हो गई थी और उनकी तीन बेटियां हैं। छोटी बेटी मैरी, जिसकी शादी एक अमीर आदमी चार्ल्स मसग्रेव के साथ हो चुकी है। एलिज़ाबेथ जो काफ़ी खूबसूरत है और बड़ी है और बाप की फेवरेट है, और माँ की मौत के बाद वो क्लिंच हॉल के मामलात में, उनके अफेयर्स में बाप का हाथ बिठाती है। एन थोड़ी नरम मिजाज है। उनकी माँ की एक दोस्त थी लेडी रसल, जिसने इन बच्चों की परवरिश में सर वॉल्टर की मदद की थी, इन बच्चों को पालने पोसने में सर वॉल्टर की मदद की थी। अब लेडी रसल इनकी काफ़ी क्लोज़ फैमिली फ्रेंड है और उसकी काफ़ी इंपॉर्टेंस है, उसकी राय को ये लोग काफ़ी रिस्पेक्ट देते हैं। एलियट क्योंकि एरिस्टोक्रेट थे, काफ़ी अमीर घराना था, इनकी काफ़ी प्रॉपर्टी थी, तो इसलिए इनके एक्सपेंसेस भी काफ़ी ज़्यादा होते थे। सर वॉल्टर जो थे वो बहुत ज़्यादा शाह खर्च थे, यानी बहुत ज़्यादा खर्च करने वाले इंसान थे। और सर वॉल्टर की इन्हीं एक्सपेंसेस की वजह से ही एलियट फैमिली की फाइनेंशियल कंडीशन काफ़ी ख़राब हो जाती है। तो लेडी रसल और उनके फैमिली लॉयर मिसेस शेपर्ड उन्हें मशवरा देते हैं कि वो ये स्टेट रेंट पर देकर एडमिरल और मिसेस क्रॉफ्ट को देकर रेंट पे बाथ चले जाएं। बाथ की प्रॉपर्टी निस्बत छोटी जगह है और क्योंकि फाइनेंशियल कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है तो उन्हें अपने लाइफस्टाइल को बदलना होगा और अब पहले जैसे खर्च नहीं कर सकते। एडमिरल और मिसेस क्रॉफ्ट एक रिस्पेक्टेबल नेवी कपल हैं। मिसेस क्रॉफ्ट कैप्टन वेंटवर्थ की बहन है। आठ साल पहले इनकी बेटी एन और वेंटवर्थ एक दूसरे से मोहब्बत करते थे और शादी करना चाहते थे, लेकिन लेडी रसल को यह प्रपोज़ल बहुत फुलिश लगता था क्योंकि वेंटवर्थ के पास ना ही प्रॉपर्टी थी ना ही उसका कोई रैंक था उस वक्त। तो एन ने लेडी रसल के कहने पर यह रिश्ता ख़त्म कर दिया था। एन अपनी बहन मैरी से मिलने अपर क्रॉस जाती है जहाँ मसग्रोव्स रहते हैं। मैरी ही इन तीन बहनों में मैरिड होती है और मसग्रोव फैमिली भी काफ़ी अमीर होती है। मिसेस मसग्रोव की दो बेटियां हैं जिनका नाम लुइज़ा और हेनरीटा है। अब कैप्टन वेंटवर्थ का भी वहाँ आना जाना होता है और वो मसग्रोव फैमिली से मिलता रहता है। मसग्रोव फैमिली का एक बेटा रिचर्ड था जिसने कैप्टन वेंटवर्थ के अंडर सर्व किया था, तो इसलिए ये लोग वेंटवर्थ को काफ़ी पसंद करते हैं और उनकी बेटियां भी वेंटवर्थ की कंपनी को इंजॉय करती हैं और वहाँ इनका आमना सामना एन से भी होता है वेंटवर्थ का। इसी दौरान वहाँ एलियट भी आ जाता है जो सर वॉल्टर की प्रॉपर्टी का मालिक बनने वाला था, क्योंकि सर वॉल्टर का कोई बेटा नहीं था तो वॉल्टर के बाद ये प्रॉपर्टी एलियट को मिलनी थी। उस वक्त इंग्लैंड में ऐसा ही कानून होता था।
खैर, एन और लेडी रसल बात चले जाते हैं, वहाँ इन्हें अंदाज़ा होता है कि एलियट अब काफ़ी क्लोज़ होने की कोशिश कर रहा है फैमिली के साथ और वो एन को पसंद करता है, मगर अभी उसने एन को प्रपोज़ नहीं किया होता। <clears throat> लूसा की इंगेजमेंट कैप्टन बेनविक के साथ और हेनरीटा की इंगेजमेंट चार्ल्स हेटर के साथ हो जाती है। वेंटवर्थ बात आता है तो ये एलियट को देखकर काफ़ी जेलस होता है क्योंकि एलियट एन में इंटरेस्टेड होता है। अब इनका अफेयर तो ख़त्म हो चुका था वेंटवर्थ और एन का, लेकिन दिली दिल में एक दूसरे को ये पसंद करते थे। लेडी रसल को लगता था कि एलियट एक परफेक्ट मैच है एन के लिए, लेकिन एन अभी गुमसुम रहती है, वो शायद पूरी तरह वेंटवर्थ को भुला नहीं पाई होती है और वो एलियट के पास्ट के बारे में भी जानना चाहती है। एन को एक पुरानी दोस्त मिसेस स्मिथ से एलियट के बारे में पता चलता है कि एलियट ने उसके हस्बैंड को धोखा दिया था और एन से इसलिए शादी करना चाहता है ताकि सर वॉल्टर की प्रॉपर्टी उसे मिल जाए, क्योंकि उसे ये डर है कि कहीं वॉल्टर अपने लॉयर की बेटी, जो कि एक विडो है, मिसेस क्ले से शादी ना कर लें। मिसेस क्ले का अफेयर तो नहीं होता, लेकिन इनकी बेटियों को भी ये लगता है कि इनका थोड़ा दिल में सॉफ्ट कॉर्नर रखता है सर वॉल्टर इसके लिए, और इनकी बेटियों को भी डर होता है कि मिसेस क्ले से कहीं शादी ना कर ले, और यही डर एलियट को भी होता है कि सर वॉल्टर दोबारा शादी ना कर लें। कैप्टन वेंटवर्थ एक ख़त के ज़रिए एन को अपने इमोशन से आगाह करता है और उसे बताता है कि आठ साल नेवी में नौकरी करने के बाद उसका स्टेटस काफ़ी बेहतर हो चुका है और अब वो एन से शादी करने की बेहतर पोजीशन में होता है। सर वॉल्टर को कोई एतराज़ नहीं होता इस शादी पर और लेडी रसल भी इस रिश्ते के लिए हाँ कर देती है। एलियट बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड होता है और हैरान होता है और वो बात छोड़कर चला जाता है। इसके बाद एन और वेंटवर्थ की शादी हो जाती है।